मैं माता रानी से प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी को माँ स्वस्थ और खुशहाल रखें। माँ का जन्म दैत्यों के संहार के लिए हुआ था। वैसे तो पूरे साल ही माता की पूजा की जाती है, लेकिन नवरात्रि के दौरान इनका विशेष पूजन किया जाता है। कहा जाता है कि नवरात्रि के समय नौ दिन माता रानी पृथ्वी पर आकर भक्तों के बीच रहती हैं। इसलिए माँ को खुश करने के लिए भक्तगण विधि पूर्वक आरती, पूजा एवं दुर्गा सप्तमी का पाठ भी करते हैं और व्रत भी रहते हैं। एक बार सब देवता रा, राक्षसों के अत्याचार से तंग आ चुके थे। तब देवगण सोचने लगे, इनसे छुटकारा कैसे मिले। तब ब्रह्मा जी को याद आया कि तब ब्रह्मा जी ने उन्हें बताया कि असुरराज को ये वरदान मिला है कि उसकी मौत कुंवारी कन्या के हाथ से होगी। तभी सभी देवताओं ने मिलकर एक तरकीब निकाली। उन्होंने अपनी अपनी शक्तियों से एक देवी को उत्पन्न किया। विभिन्न देवताओं की शरीर से निकले हुए तेज से ही देवी के अलग अलग अंग बना है। भोलेनाथ के तेज से माँ दुर्गा का मुख प्रकट हुआ है। यमराज के तेज से सर और बाल, विष्णु जी के तेज से हाथ, चंद्रमा के तेज से वक्ष, इंद्र के तेज से कमर, वरुण देव के तेज से जंघा, पृथ्वी के तेज से नितंब, ब्रह्मा जी के तेज से पैर, सूर्य के तेज से दोनों पैरों की उंगलियां, अग्नि के तेज से दोनों नेत्र, संध्या के तेज से भौवें, वायु के तेज से कान तथा अन्य देवताओं के तेज से देवी के भिन्न भिन्न अंग बने हैं। फिर भोलेनाथ ने उस आदि शक्ति को अपना त्रिशूल दिया। लक्ष्मी जी ने कमल का फूल, विष्णु ने चक्र, अग्नि ने शक्ति व बाणों से भरे तरकस, वरुण के दिव्य शंख, हनुमान जी ने गदा, शेषनाग ने मणियों से सुशोभित नाग, इंद्र ने ब्रज, भगवान राम ने धनुष, वरुण देव ने पाश व तीर, ब्रह्मा ने चारों वेद तथा हिमालय पर्वत ने सवारी के लिए शेर प्रदान किया। इसके अतिरिक्त समुद्र ने बहुत उज्ज्वल हार, कभी न फटने वाला दिव्य वस्त्र, चूड़ामणि, दो कुंडल, हाथों के कंगन, पैरों के नुपुर तथा अंगूठियां भेंट की। इन सब वस्तुओं को देवी ने अपनी अठारह भुजाओं में धारण किया। माँ दुर्गा इस सृष्टि से आदिशक्ति हैं। पितामह ब्रह्मा जी, भगवान विष्णु और भगवान शिव, उन्हीं की शक्ति से सृष्टि की उत्पत्ति हुई और पालन पोषण और नरसंहार भी करते हैं। अन्य देवता भी उन्हीं की शक्तियों स्मरण करते हैं और तीन सौ पैंसठ दिन कार्य करते हैं। माता ने दुर्गमासुर का वध किया, जिसके कारण वे समस्त ब्रह्मांड में दुर्गा देवी के नाम से भी विख्यात हो गई। माँ दुर्गा को आदि शक्ति या भवानी और जैसे नौ नौ देवी वाली माँ दुर्गा कहा जाता है। इनको कई नाम से जाना जाता है। दोस्तों, आपको हमारी कथा कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखें। धन्यवाद।